गुड मॉर्निंग एवरीवन तो कहिए कैसे हो आप सब? वेलकम बैक अगेन बेटा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी exercise 9.4 question number first second and three तो फ़र्स्ट सेकंड और थर्ड में पहला क्वेश्चन आपके पास क्या है? You have to find the product of these two numbers इनका प्रोडक्ट फाइंड आउट करने का मतलब क्या है बेटा? फोर पी को मल्टीप्लाई करना है किससे? इससे। अगर इससे मल्टीप्लाई करूँगी तो इसका मतलब क्या है? इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ भी बीच में प्लस का साइन तो प्लस और फिर उसकी मल्टीप्लाई इसके साथ भी। क्या बन गया? फोर पी की मल्टीप्लाई क्यू के साथ बीच में प्लस का साइन तो प्लस फोर पी की मल्टीप्लाई किसके साथ? आर के साथ, ठीक है? अब इसको अगर सोल्व करूँगी तो क्या बन गया? फोर पी क्यू बीच में प्लस तो यहाँ से बन गया four P R. Clear? Now move to our question number second. Question number second क्या कह रहा है? ए बी की मल्टीप्लाई किससे करो? ए माइनस बी के साथ, ठीक है? इट मीन्स ए बी की मल्टीप्लाई ए के साथ, बीच में माइनस का साइन, ए बी की मल्टीप्लाई किसके साथ? बी के साथ। तो क्या बना यहाँ से देखो, ए की पावर वन, ए की पावर वन, ए की पावर टू, तो साथ में क्या है बी, बीच में माइनस का साइन तो माइनस, ए आपका एज इट इज, बी की पावर वन, बी की पावर वन, बी की power two. Clear? Now move over last third part. Third part आपका क्या कह रहा है देखो, इसने बोला ए स्क्वायर माइनस नाइन को मल्टीप्लाई करो किससे? फोर ए से। इसका मतलब क्या है बेटा, फोर ए को मल्टीप्लाई करना है इससे, फोर ए की मल्टीप्लाई किसके साथ? ए स्क्वायर के साथ, और माइनस नाइन की मल्टीप्लाई फोर ए के साथ। तो ध्यान से देखना बेटा, फोर वन ज़ा फोर, ए की पावर टू और ए की power one, two plus one three, तो ए की पावर थ्री, बीच में माइनस का साइन तो माइनस का साइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और साथ में क्या है a. Clear? Now move to our fourth part. Fourth part आपका क्या कह रहा है? ए स्क्वायर माइनस नाइन, ये पहले कर दिया बेटा, this is your fourth part. यहाँ करेंगे पार्ट नंबर थ्री, क्या है? A plus B into seven A square B square. ध्यान से देखना बेटा, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, seven A square B square की मल्टीप्लाई ए के साथ, बीच में प्लस का साइन है तो प्लस का sign, seven A square B square की मल्टीप्लाई बी के साथ, ठीक है। जब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगी तो यहाँ पावर टू, यहाँ पावर वन, तो टू प्लस वन कितना बन गया थ्री, तो सेवन ए की पावर थ्री और बी की पावर टू, बीच में प्लस का साइन। यहाँ पे देखो सेवन एज इट इज, ए की power two as it is, B की पावर टू और बी की पावर वन क्या बन गया, बी की पावर थ्री। अब देखो यहाँ पे जब मैंने किसी नंबर को लास्ट पार्ट जीरो से मल्टीप्लाई करूंगी तो आंसर कितना आ जाएगा, जीरो, चाहे वो कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना हो। नाउ क्वेश्चन नंबर टू पे, क्वेश्चन नंबर टू में आपको ऐसे दिया हुआ है, उसमें से उसने क्या बोला, you have to find the product of these numbers, इसका प्रोडक्ट निकालना है। प्रोडक्ट निकालना तो बेटा इस ए का जब मैं इसके साथ प्रोडक्ट निकालूंगी तो ये हर एक नंबर के साथ क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में, यानी कि ए की मल्टीप्लाई बी से की तो क्या बन गया ए बी, बीच में प्लस है तो प्लस, ए की मल्टीप्लाई सी से की तो क्या बन गया ए सी, प्लस ए की मल्टीप्लाई डी से की तो क्या बन गया ए डी, ठीक है। अब नेक्स्ट पे आ जाओ, सेम तरीके से ये जब मैं इससे इसको मल्टीप्लाई करूंगी तो हर एक नंबर के साथ फाइव एक्स वाई आ जाएगा। अब ध्यान से देखना, फाइव एक्स वाई को जब मैं एक्स से मल्टीप्लाई करूंगी तो फाइव आपका एज इट इज, यहाँ x की पावर वन, यहाँ x की पावर वन, कितना बन गया x की पावर टू, और साथ में क्या है बेटा y, बीच में प्लस का साइन है, यहाँ पे देखो प्लस तो प्लस, फिर इसकी मल्टीप्लाई y से की तो फाइव एक्स आपका एज it is, y की पावर वन और y की पावर वन कितना बन गया y की पावर टू। आप देखो क्या साइन है, माइनस तो माइनस। अब इसकी मल्टीप्लाई फाइव से करूंगी तो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव और साथ में क्या आ गया एक्स वाई, तो twenty five x y. Clear. Now move to our next part, part number three. ध्यान से देखो इसका मतलब क्या है, इसकी मल्टीप्लाई इस पूरी टर्म के साथ, तो कैसे बनेगी, p की मल्टीप्लाई इससे की, तो p की पावर टू और p की पावर वन, तो कितना बन गया सिक्स पी की पावर थ्री, बीच में माइनस का साइन जब इससे करूंगी तो सेवन वन ज़ा सेवन और p की पावर टू, बीच में प्लस तो प्लस, p की मल्टीप्लाई फाइव से की तो कितना बन गया फाइव पी। पार्ट नंबर फोर में four P square Q square की multiply P square minus Q Q square से, ये सिंगल टर्म है, इसको उठा के इसके साथ फोर आपका as it is, P square से मल्टीप्लाई कर रही हूँ पहले, पी स्क्वायर और पी की पी स्क्वायर पी की पावर फोर और साथ में यहाँ से क्या बचा क्यू की पावर टू माइनस, जब इससे करूंगी तो four P square as it is, Q की पावर टू, क्यू की पावर टू क्या बन गया क्यू की पावर फोर, क्यू की पावर फोर। ठीक है, next last part, A B C की मल्टीप्लाई इसके साथ, ए बी सी की मल्टीप्लाई जब ए से करूंगी तो कितना बन जाए ए की पावर वन, ए की पावर वन, ए की पावर टू और साथ में बी सी, बीच में प्लस का साइन है तो प्लस का साइन, बी की पावर वन, बी की पावर वन, बी की पावर टू। ठीक है, जब सी से करूंगी तो सी की पावर वन, सी की पावर वन, सी की पावर टू, तो ए बी सी की पावर टू। क्लियर। तो ये था बेटा आपका question number two. Now move to our question number four, question number four sorry question number three, ये टू था, अब आते हैं थ्री पे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या कह रहा है देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट पार्ट पे हम चल रहे हैं, we have to find the product of, किसका प्रोडक्ट निकालना है ध्यान से देखो, A square into two A की power twenty two into four A की पावर ट्वेंटी सिक्स। ध्यान से देखना बेटा, टू फोर ज़ा एट, कॉन्स्टेंट की मल्टीप्लाई कॉन्स्टेंट से, जो वेरिएबल है अगर सेम वेरिएबल है तो पावर प्लस कर दो, सेम वेरिएबल है तो पावर क्या कर दो plus. Twenty two plus two twenty four, twenty four plus twenty six तो कितनी आ गई power two plus twenty two plus twenty six, power बन गई फिफ्टी, तो आंसर आ गया ए की पावर फिफ्टी। पार्ट नंबर सेकंड क्या कह रहा है देखो, two by three x y की multiply minus nine by ten x square y square के साथ। पहले मैंने क्या बोला, कॉन्स्टेंट की मल्टीप्लाई कॉन्स्टेंट से, तो टू बाई थ्री की multiply minus nine by ten से, थ्री थ्री ज़ा टू फाइव ज़ा, एक्स और एक्स स्क्वायर, यहाँ टू पावर यहाँ वन पावर, पावर प्लस हो जाएंगी, एक्स की पावर थ्री, वाई की पावर टू, वाई की पावर वन, वाई की पावर थ्री, तो कितना बचा minus three by five, x की पावर थ्री और वाई की power three. Part number third, part number third आपका क्या कह रहा है देखो, पार्ट नंबर थर्ड में कह रहा है minus ten by three P Q की power three into six by five P cube into Q. ध्यान से देखना बेटा, वेरिएबल की मल्टीप्लाई वेरिएबल के साथ, ये देखो minus ten by three into six by five, P की पावर, पी की मल्टीप्लाई पी की पावर थ्री से की, ये पावर थ्री ये पावर वन, तो पी की पावर फोर, क्यू और क्यू क्यूब, क्यू की पावर फोर, थ्री टू ज़ा और फाइव टू ज़ा, तो कितना आ गया माइनस फोर, पी की पावर फोर, क्यू की पावर फोर। ठीक है, last part, x into x square into x cube into x की पावर फोर, बेस सेम है, सबकी पावर क्या हो जाएगी मल्टीप्लाई, और सबका कॉन्स्टेंट टर्म क्या है वन, तो एक्स की power one plus two plus three plus four, two one plus two plus one three, three plus three six, six plus four ten, तो आंसर कितना आ गया एक्स की पावर टेन। क्लियर? तो बेटा ये था आपका question number one two three. I hope it is clear to everyone. If you like it then please share and subscribe. Thank you so much.